Hello everyone, welcome to Logical Education. I am Raksha Raghuvanshi और इस लेक्चर में हम दो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ डिस्कस करेंगे। पहली है Centre of Excellence on Offshore Wind, इसको लॉन्च किया गया है इंडिया और डेनमार्क ने, ठीक है। दूसरी है तमिलनाडु और Denmark to build artificial energy island, ठीक है। अब Artificial Energy island क्या होता है, ऑफशोर विंड क्या होती है, क्या फ़ायदे हैं इसके, इंडिया डेनमार्क के साथ क्यों कर रहा है ये प्रोजेक्ट, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे और इस प्रोजेक्ट में क्या क्या है वो सब चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको मेरे वीडियोस की पी डी एफ मिल जाएगी, प्लस इंस्टा पर आप मुझसे क्वेश्चंस भी कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियोज़ के अपडेट आपके पास आ जाए। चलिए बात करते हैं सबसे पहले तो Centre of Excellence on Offshore Wind, ठीक है। ये centre of excellence बनाया गया है, इसको लॉन्च किया गया है इंडिया और डेनमार्क ने, ठीक है। कहाँ पे? चेन्नई में, ठीक है। कहाँ पे किया है? चेन्नई में किया है इंडिया और डेनमार्क ने। इसके लिए जो इंडिया के न्यू और renewable energy के मिनिस्टर हैं, ठीक है, power and new and renewable energy के मिनिस्टर जो हैं, ठीक है, आर के सिंह, इन्होंने मुलाकात की थी, मीटिंग की थी डैन जॉर्गेंसन, ये डेनिश मिनिस्टर हैं for climate energy and utilities, ठीक है। तो ये जो दोनों मिनिस्टर थे इंडिया और डेनमार्क के, इन दोनों ने मीटिंग की और उसके बाद इंडिया में चेन्नई में Centre of Excellence on Offshore Wind ये लॉन्च किया, ठीक है। अब बात आती है कि ये ऑफशोर विंड है क्या, ये आप बोल तो रहे हो, ये है क्या बेसिकली। तो ऑफशोर विंड पावर या offshore wind energy is the use of wind farms constructed in bodies of water. Basically ये ओशियन में हम विंड फार्म्स लगाते हैं, ठीक है, जिससे कि हम क्या कर पाएँ, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर पाएँ। जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी लैंड पर जनरेट करते हैं, सेम उसी तरह से हम ओशियन में भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं विंड की हेल्प से, ठीक है। क्यों करेंगे हम वहाँ पे? तो एक तो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन है तो हमें लैंड की भी बचत होगी, ठीक है। जो लैंड को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे उसकी जगह पे अगर हम ओशियन में कर लें तो हमारे लिए फ़ायदा है। इससे भी ज़्यादा बड़े फ़ायदे हैं। फ़ायदे क्या हैं, जैसे कि जो आ, हम अगर लैंड की बात करें, वहाँ पे जो विंड की स्पीड होती है वो उतनी ज़्यादा नहीं होती, पॉपुलेशन काफ़ी है, बिल्डिंग्स हैं बड़ी बड़ी, तो वहाँ पे विंड की स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें ऑफशोर विंड, मतलब ओशियन वगैरह में अगर हम विंड की बात करें तो वहाँ पे हायर विंड स्पीड होती है, ठीक है। तो वहाँ पर हमें हायर विंड स्पीड मिलेगी एज़ कम्पेयर टू लैंड, ठीक है। लैंड पर भी जहाँ पे आ, कम पॉपुलेशन है, लाइक अगर हम रेगिस्तान की बात करें, डेजर्ट की, तो वहाँ पे हमें अच्छी खासी विंड मिल जाएगी, ठीक है, हायर विंड स्पीड मिल जाएगी। लेकिन क्या वहाँ पे हम इस तरह के विंड फार्म लगाना ठीक रहेगा? अगर हम वहाँ पे लगाते हैं तो वहाँ पे हम कर तो सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन हमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत कहाँ पे है? डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज़ में। और डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज़ क्या रेगिस्तान वाली जगह पे रहेंगे? नहीं। अब वहाँ कर लो और वहाँ से वायर लेके जो डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है वहाँ पे भेज दो, क्या दिक्कत है, बट उसका खर्चा बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है। एक तो वो भी दिक्कत है, प्लस यहाँ पे ट्रांसमिशन लॉस भी होता है, ठीक है। तो इस वजह से हम उन्हीं जगह के आसपास लगाएंगे ना जहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा रहती है। तो उन जगह पे पॉपुलेशन ज़्यादा है तो बेसिकली हम क्या कर सकते हैं, हम उन जगह के आसपास जो ओशन वगैरह वहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। तो जो चेन्नई है काफ़ी पॉपुलेटेड एरिया है, ठीक है, कोस्ट लाइन के आसपास काफ़ी सारी पॉपुलेशन रहती है, तो वहाँ पे हम ओशियन में इसको लगा सकते हैं, इसका ये फ़ायदा है। तो समझ आ गया ऑफशोर विंड क्या है, ओके, ठीक है। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, मतलब ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। तो हमें ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत उन्हीं एरियाज में पड़ती है, तो अच्छी बात है कि हम वहाँ पे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पाएँ। ओके, क्लियर है। तो ये बेसिकली इनका काम था। तो इस तरह से विंड यहाँ पे ज़्यादा चलेगी तो ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पाएंगे। तो इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे लगाया गया है ये। ओके, तो बेसिकली ये है the initiative जो है ये किस चीज़ का पार्ट है, तो इंडिया और डेनमार्क के बीच में एक ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, ठीक है, इस ये जो पार्टनरशिप है इसका पार्ट है ये centre of excellence on offshore wind, ठीक है, क्लियर है। अब ये जो आपका centre of excellence on offshore wind है, इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री कौन सी रहेगी, कौन सी मिनिस्ट्री इस पर वर्क करेगी, तो ये किसके अंडर आ रहा है, वही आपको बताया कौन से मिनिस्टर मिले, तो ministry of new and renewable energy, ठीक है, इसके मिनिस्टर हैं आर के सिंह, ठीक है। तो ये ही मिले थे, इन्होंने मीटिंग की और यही नोडल मिनिस्ट्री रहेगी क्योंकि renewable energy की बात कर रहे हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ न्यू और renewable energy इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री है, ठीक है, ओके। आप क्यों कर रहे हैं, क्या हेल्प करेगा, क्या फ़ायदा है इसका, करने का मतलब क्या है, ठीक है। तो इंडिया का कुछ टारगेट है और कुछ एम एन आर ई का टारगेट है, ये जो मिनिस्ट्री ऑफ न्यू और renewable energy का टारगेट है, तो ये जो प्रोजेक्ट है ये इस टारगेट को फुलफिल करने में हमारी हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये जो एम एन ई का टारगेट है वो क्या है, तो इसका टारगेट है thirty gigawatt of offshore wind energy produce करनी है, ये इनका प्रोजेक्ट है बाय ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। तो इतनी एनर्जी प्रोड्यूस करनी है बाय ट्वेंटी थर्टी, तो मतलब ये प्रोजेक्ट इनको लगाना है ट्वेंटी थर्टी तक, ठीक है। दूसरी चीज़, इसके बाद इंडिया का भी, हमारी जो इंडिया की गवर्नमेंट है उसका टारगेट है कि हमें four fifty gigawatt of renewable energy capacity build करनी है ट्वेंटी थर्टी तक, ठीक है। इसके लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इंडिपेंडेंस डे पर बोला भी था कि हमें इसको अचीव करना है ट्वेंटी थर्टी तक, ठीक है, four fifty gigawatt of renewable energy capacity.
ओके, तो इस टारगेट को भी फुलफिल कर सकते हैं हम, इस टारगेट को भी फुलफिल कर सकते हैं। पहले हमारा जो टारगेट था वो टू फिफ्टी था, ना कि फोर फिफ्टी, ठीक है। बाद में इसको बढ़ा के फोर फिफ्टी कर दिया गया। एक्चुअली ये रिजल्ट है पेरिस क्लाइमेट अग्रीमेंट का। तो यहाँ पे ये था कि जो टेम्परेचर बढ़ रहा है, क्लाइमेट चेंज की वजह से टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो उसको रोकना है, बहुत ज़्यादा बढ़ने नहीं देना है। और फाइनली इसका रिजल्ट आया कि इंडिया ने बोला कि हाँ हम इस पर कदम बढ़ाएंगे, और हमारा जो टारगेट था वो पहले टू फिफ्टी था, फिर बाद में हमने फोर फिफ्टी कर दिया renewable energy कैपेसिटी के सेक्टर में, ठीक है। तो हमने इसको फोर फिफ्टी गीगावाट कर दिया। क्लियर है? ओके, तो ये हमारा टारगेट है। तो इन दोनों टारगेट को भी अचीव करने में ये प्रोजेक्ट हमारी हेल्प करेगा। ओके, दूसरी चीज़ क्या है, तो ये जो एफर्ट हम डाल रहे हैं ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में, ये जो एफर्ट हम डाल रहे हैं is being done at such a time when the United Nation Intergovernmental Panel on Climate Change, ये क्या है, I P C C, ठीक है, इसने ऐसा बोला कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रहे हैं, उसकी वजह से ये मतलब ये जो इवेंट्स हैं वो लाइफ्स को, लिवलीहुड को, बिजनेसेस को अफेक्ट कर रहे हैं इंडिया में और साउथ अफ्रीका में, ठीक है। तो आपको ये पता है क्लाइमेट चेंज की वजह से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो ये क्लाइमेट चेंज ना हो इसकी वजह से हम ये सारे स्टेप्स ले रहे हैं, ठीक है। तो इंडिया जो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं उनमें इंडिया सिर्फ ऐसा है whose action is in line with Paris climate agreement, ठीक है, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो हम इसकी तरफ आगे कदम बढ़ा रहे हैं और टेम्परेचर जो है वो राइज ना हो ऐसी हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम बहुत सारे कदम बढ़ा रहे हैं और इसके लिए इंडिया ने काफ़ी सारे काम किए हैं, लाइक लक्षद्वीप में ग्रीन एनर्जी के लिए ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं, इस पर भी मेरा एक वीडियो है, ठीक है। लद्दाख लक्षद्वीप में भी है, ठीक है। तो इस तरह का आप देख सकते हो, और लद्दाख पर मेरा एक वीडियो है उसको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये है, इस पर काफ़ी सारे इंडिया काम कर रही है सोलर एनर्जी के, renewable energy के क्षेत्र में। तो मेरे इस पर कुछ वीडियोस भी हैं, उनको आप देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगी आपको, ओके। तो आपको भी पता होगा, बाकी तो क्लियर है। अब बात आती है कि ये जो सेंटर है उसके क्या वर्किंग ग्रुप्स होंगे, किस तरह से हम उस पर वर्क करेंगे, ठीक है। तो initially set up in four working groups, कौन कौन से हैं, तो स्पेशल प्लानिंग, पहली बात तो ये कि लैंड वगैरह जो स्पेस चाहिए वो कहाँ पे लेना है, ठीक है। दूसरी चीज़ फाइनेंशियल फ्रेमवर्क, पैसे वगैरह कहाँ से आएंगे, क्या करना है, वो सब चीज़ें, ठीक है। सप्लाई इन चेन इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब कहाँ से चीज़ें लेनी है इसके लिए, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह कहाँ से लेने हैं, क्या करना है वो, ठीक है। सप्लाई चेन इंफ्रास्ट्रक्चर देखेंगे, और स्टैंडर्ड एंड टेस्टिंग, टेस्टिंग वगैरह स्टैंडर्ड वगैरह फोर्थ इसका। तो चार प्लानिंग ग्रुप्स हैं, ठीक है। पहले जगह कहाँ पे लेनी है, पैसे कहाँ से आएंगे, इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह जो हैं वो कहाँ से लेंगे, पार्ट्स वगैरह वो कहाँ से लेंगे, और स्टैंडर्ड्स एंड टेस्टिंग वगैरह, ठीक है। तो ये इसका बेसिकली है। अब इनिशियल स्टेज में इसका फोकस क्या है, ऑफशोर विंड सेक्टर पर इसका फोकस है कि मतलब हमें ऑफशोर विंड सेक्टर में वर्क करना है, हमें एनर्जी प्रोड्यूस करनी है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करनी है, ठीक है, विंड से, ठीक है।
ओके, और ऑफशोर विंड आपको समझ ही आ गया, ठीक है, बट बाद में इसको एक्सपेंड और किया जा सकता है, ठीक है, फ्यूचर में, अभी इनिशियली ये हो गया। तो ये तो प्रोजेक्ट हो गया जो हमने डिस्कस किया, और ये आपका centre of excellence on offshore wind, ठीक है, ये पढ़ लिया। अब इसके साथ ही डेनमार्क के साथ ये जो मीटिंग हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, चेन्नई में हुई थी। अच्छा, मैंने आपको एक चीज़ और नहीं बताई कि हम ये प्रोजेक्ट जो है वो डेनमार्क के साथ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि डेनमार्क इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में उसकी मतलब जितनी भी, जैसे कि डेनमार्क में हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है तो उसकी पैंतालीस परसेंट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस वो करता है विंड एनर्जी से, ठीक है, तो इसी से ही करता है वो पैंतालीस परसेंट एनर्जी प्रोड्यूस, ठीक है, जितना भी उसके यहाँ एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसकी पैंतालीस परसेंट एनर्जी वो इसी से प्रोड्यूस करता है। तो ये काफ़ी इस क्षेत्र में आगे है और इसीलिए हम इसके साथ ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। अब दूसरा प्रोजेक्ट आता है, तो यहाँ पे ये जो मीटिंग चल रही थी ये मीटिंग चेन्नई में हुई थी और बाद में इनकी एक और मीटिंग जो डेनमार्क के मिनिस्टर थे उनकी मीटिंग हुई किसके साथ, ये जो चेन्नई के सीएम हैं उनके साथ, ठीक है। तो अब इनकी मीटिंग चेन्नई के सीएम के साथ हुई, तो यहाँ पे भी यहाँ कुछ बात हुई है, वो क्या है, energy island की, ठीक है। अब ये energy island की बात क्यों हुई है, क्योंकि डेनमार्क जो जहाँ पे है वहाँ पर भी वो अपने यहाँ पे दो energy island बना रहा है, ठीक है, दो energy island. तो इसको एक्सपीरियंस है ऑलरेडी energy island बनाने का, तो इसीलिए हम भी सोच रहे हैं कि हम डेनमार्क के साथ energy island बना लें। लेकिन ये अभी इस पर हाँ नहीं हुई है, जैसे इस पर आ, मतलब अभी बात हुई है और जैसे ये हो जाएगा तो काफ़ी बड़ा अचीवमेंट रहेगा। तो पहले हम जान लेते हैं कि क्या है बेसिकली ये, ठीक है, ओके। तो देखिए, Tamil Nadu is likely to see five to ten billion dollar renewable sector investment with Danish participation, ठीक है। तो इसके साथ ये जो renewable energy सेक्टर है उसमें five to ten billion dollar invest करेगा, ठीक है, including an energy island in the Gulf of Mannar. Gulf of Mannar में एक energy island बना रहे हैं, ठीक है, okay. The island may produce four to ten gigawatt, इतना प्रोड्यूस करेगा ये आइलैंड जो है वो। तो इसके लिए ये न्यूज़ आप देख सकते हैं, Tamil Nadu ten billion approx ten billion green energy island जो है वो बनाएगा डेनमार्क की हेल्प के साथ, ठीक है। पर डेनमार्क ने अभी हाँ नहीं बोली है, अगर ये हो जाता है तो काफ़ी अच्छी बात रहेगी, ठीक है, ओके। तो अब क्या है energy island क्या है, पहली चीज़ तो ये समझते हैं, और बेसिकली ये कहाँ पे बन रहा है, तो project will be the first offshore floating wind park in India. अगर ये बन जाता है तो ये जो प्रोजेक्ट होगा वो पहला ऑफशोर फ्लोटिंग विंड पार्क होगा इंडिया में, ठीक है, पहला फ्लोटिंग offshore wind park, ठीक है, ओके क्लियर है। Gulf of Mannar, Gulf of Mannar कहाँ पे है? तो श्रीलंका और इंडिया के बीच में, ये जो तमिलनाडु है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे है gulf of munnar, ठीक है। तो lies between the west coast of Sri Lanka and south eastern tip of India. ये आपको दिख रहा है, ये साउथ ईस्टर्न ये है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे तमिलनाडु के पास में ही है gulf of munnar और ये श्रीलंका का वेस्ट कोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे ये, और अगर ये बन जाता है तो first offshore floating wind park होगा इंडिया में, क्लियर है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्या है कि ये जो प्लान है तमिलनाडु का, उसमें तीन चीज़ें हैं। ये जो हम आइलैंड बना रहे हैं, तो आइलैंड बेसिकली हम कहाँ बना रहे हैं, तो gulf of munnar में, मतलब कि ओशियन के बीचों बीच बना रहे हैं, ठीक है। एक आइलैंड बना रहे हैं जहाँ पे इस तरह का पूरा सेटअप रहेगा, एनर्जी प्रोड्यूस की जाएगी, ठीक है। तो इन्होंने ऐसा अनाउंस किया कि इनका प्लान है to come up with twenty thousand twenty thousand megawatt of solar power project, ठीक है। इतने का ये सोलर पावर प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है, twenty thousand megawatt solar power project with adequate battery storage, ठीक है। एक तो ये चीज़ होगी सोलर पावर प्रोजेक्ट, मतलब कि क्या होगी कि सनलाइट से इलेक्ट्रिसिटी बनेगी, ठीक है। तो इतने मेगावाट का, बीस हज़ार मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है। बैटरी स्टोरेज भी होगा, उसको फिर बैटरी में स्टोर कर लेंगे, ठीक। तो बैटरी स्टोर हो जाएगी, फिर उसके बाद सप्लाई कर देंगे उसको, ठीक है। तो एक तो इनका ये प्लान है। दूसरा क्या है, बट ये फुलफिल होता है तब, ठीक है, अभी तो इनका प्लान है। दूसरी चीज़ क्या है, तीन हज़ार megawatt of pumped storage hydro electric project. अब ये ओशन में बना रहे हैं तो वहाँ पे ये काम भी हो सकता है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी बनाया जा सकता है, जो आपका वाटर है उससे भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा सकती है। तो क्या होगा कि मान लीजिए किसी टाइम पर ऐसा है कि हमें बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उस टाइम पर हम इस पंप के थ्रू, इस टरबाइन के थ्रू वाटर रिजर्वियर में हम यहाँ पे वाटर रख सकते हैं और बाद में प्रेशर के साथ जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तो इसको हम छोड़ दें, ठीक है, और इस तरह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर लें। तो तीन हज़ार मेगावाट का pumped storage hydro electric project, एक इनका ये प्लान है। तीसरा क्या है, दो हज़ार मेगावाट का गैस बेस्ड पावर यूनिट, ठीक है, नेक्स्ट टेन ईयर्स के लिए, ठीक है, इन नेक्स्ट टेन ईयर्स ये इनका प्लान है, ठीक है। गैस बेस्ड पावर यूनिट क्या होती है, जैसे कि थर्मल एनर्जी से यूज़ करते हैं उसी तरह से गैस बेस्ड हो जाएगा, गैस लगा दी बस उसकी जगह, ठीक है, तो गैस से हो जाएगा, तो गैस बेस्ड पावर यूनिट, ठीक है, नेक्स्ट टेन ईयर्स में, मतलब कि ट्वेंटी थर्टी या ट्वेंटी थर्टी टू में, ठीक है। तो इनको ये इनका प्लान है, ठीक है। तो इसके लिए क्या है बेसिकली आइलैंड। अब आइलैंड डेनमार्क के साथ क्यों बना रहे हैं, क्योंकि डेनमार्क अपने यहाँ पे खुद आइलैंड बना रहा है, तो उसको इसका एक्सपीरियंस है, तो अगर हम उसके साथ मिलकर बनाते हैं तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो these projects are expected to require loans, इसके लिए लोन की ज़रूरत पड़ेगी around one point three two trillion, ठीक है, इतने लोन की ज़रूरत पड़ेगी इसके लिए। तो हमने यहाँ पे दो न्यूज़ डिस्कस की, एक तो ये जो तमिलनाडु की गवर्नमेंट है उसका Denmark के साथ मतलब ये बात हुई है, डेनमार्क ने अभी हाँ नहीं किया है, और अगर ये हाँ हो जाता है तो बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो ये energy island बनाएंगे, एक आर्टिफिशियल आइलैंड होगा, ठीक है। दूसरी हमारी जो चीज़ थी तो वो आपका ऑफशोर विंड के लिए था, ठीक है। ऑफशोर विंड के लिए आपका centre of excellence on offshore wind, ठीक है। तो ये लॉन्च किया गया, वो लॉन्च किया जा चुका है, ठीक है, और ये वाला आगे होगा, ठीक है, ओके। तो चलिए यहाँ पे इतना ही। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, और पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, और don't forget to subscribe my channel. Thank you, thank you so much.